इस मेगनेटिक फिल्ड चप्टर का जो मेजर पार्ट है उसमें हम लोग ये पढ़ते हैं कि कोई मुविंग चार्ज हो या कोई करेंट कैरिंग कंडक्टर हो वो कितना मैगनेटिक फिल्ड प्रडूस करता है जबकि हमने इलेक्रो स्टैटिक्स में बढ़ा था कि एक स्टेशनरी चार्ज इलेक्रिक फिल्ड प्रडूस करता है स्टेशनरी चार्ज इलेक्रिक फिल्ड प्रडूस कर रहा है और इस चप्टर में क्या पढ़ेंगे कि चार्ज मोशन में होगा तो मैगनेटिक फिल्ड प्रडूस करेगा है नो तो यह जो points मैं बता रहा हूं इस points को हम लोग पहले यहां पर no down करते हैं कि किस state में जो charge है electric field produce करता है और किस state में यह magnetic field produce करता है तो जैसा कि मैंने बताया कि stationary charge produces electric field only जबकि कोई ऐसा charge हो जो कि uniform motion में हो तो वो electric field भी produce करता है और magnetic field भी produce करता है तो आःम में नव्हेर बोदूड गदिर иты जो जैस Cook जो जो जोड़री जोड़री ढिन्यवदिव भी तो actually में कहा जाए कि यहां पर moving charge electric field, magnetic field produce करता है और charge stationary होता है तो केवल electric field produce करता है इसका मतलब यह हुआ कि कोई charge electric field produce करेगा या magnetic field produce करेगा यह observer dependent होना चाहिए क्योंकि rectilinear motion उनने क्या पढ़ा था कि rest और motion जो दो state होते हैं वो actually में observer dependent होते हैं absolute rest कुछ भी नहीं होता यह हमने पढ़ा था वहाँ पर तो एक जो charge है वो किसी observer को stationary दिख रहा होगा वही charge किसी दूसरे observer को motion में दिख रहा होगा तो इसका मतलब यह हुआ कि कोई charge electric field produce करेगा या magnetic field produce करेगा यह observer dependent होना चाहिए इसको मैं एक छोटे से example से समझाता हूँ जैसे कि कोई charge है यह charge V velocity से यहाँ पर जा रहा है और एक observer है O1 यह भी V velocity से जा रहा उपर की तरफ एक दूसरा observer है O2 जो की race पर है तो यह जो observer है इसको यह charge जो है stationary दीखेगा यह कुद भी V velocity से जा रहा है और यह जो charge है यह भी V velocity से जा रहा है दोनों सेम direction में जा रहे है तो क्या होगा कि इस observer को यह charge race पर दीखेगा और इसलिए यह charge इसके respect में केवल electric field produce करेगा तो कह सकते हैं विथ रस्पेक्ट टू observer O1 charge is stationary so it produces it produces electric field only with respect to O1 अब आते हैं दूसरे observer के respect में इस observer के respect में यह जो charge है यह motion में दीखेगा uniform motion में दीखेगा uniform motion का मतलब constant velocity है तो इसके respect में यह जो charge है यह electric field भी produce करेगा और magnetic field भी produce करेगा तो जैसे कि यह जो charge है इस charge का अपना एक region होता है जिस region में यह electric field create करता है जब यह charge चलने लएगा तो यह जो पूरा region मेंने circular region दिखाया है circular region इसके साथ में आगे आगे खिसगरा होगा इसलिए किसी भी point पर जो electric field यह produce करता है वो vary करने लगता है और electric field varies करता है orse तो magnetic field पोडूस होता है magnetic field vary करता है तो electric field पोडूस करता है तो actually में electric field और magnetic field जो है वो एक दुसरे के complementary हैं और इसलिए हम लोग जानते हैं कि चार fundamental forces में से एक जो होता है electromagnetic force होता है तो अलग-अलग electric force magnetic force अलग-अलग नहीं करके electromagnetic force इसलिए का आ जाता है क्योंकि एक दूसरे पर dependent है है एक ही चीज different observer के लिए वो different तरीके का force दिखता है तो दूसरा वाला जो observer है इसके respect में ये वाला जो चार्ज है वो electric field भी produce कर रहा होगा और सांथ में चुकिए electric field वहरी करता है तो magnetic field भी आएगा तो कह सकते हैं कि with respect to observer observer O2 with respect to O2 charge is moving with uniform velocity, so, it will produce, it will produce both electric field and magnetic field है ना, observer O2 के respect में ये electric field भी produce करेगा और magnetic field भी produce करेगा लेकिन अगर कोई ऐसा चार्ज हो जो की accelerated हो मतलग किसी velocity से भी चल रहा है और उसके पास acceleration भी है तो वो क्या करता है वो तो electric field भी produce करेगा, magnetic field भी produce करेगा और सांथ में energy भी radiate करता है आपने electromagnetic wave का नाम सुना होगा तो actually में electromagnetic wave जो है उसका source होता है accelerated charge हमने पढ़ा था wave में कि wave क्या है एक तरह से energy है जहाँ जहाँ wave जाता है वहाँ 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 पर energy जाता है तो accelerated charge जो है वो energy radiate करता है और वो जो energy radiate करता है वो electromagnetic wave के form में होता है तो इसलिए जो third point है इसमें हम लोग यह कर सकते हैं कि an accelerated charge an accelerated charge produces both electric field and and magnetic field and also radiates energy तो इसलिए कहते हैं कि accelerated charge is the source of electromagnetic waves electromagnetic waves आगे एक चप्टर आएगा उसमें हम लोग पढ़ेंगे कि किस तरह से accelerated charge जो है वो wave generate करता है या energy यहां पर हमने क्या देखा कि जो magnetic field है वो और वर डिपेंडेंट होता है तो यहां पर हमने यह सीखा कि electric field प्रोडूस करेगा या magnetic field प्रोडूस करेगा या energy भी रेडियेट करेगा यह अगे जागर करके कि अगर कोई moving चाज है उसके पास velocity वी है तो उसके कारण से जो भी magnetic field प्रोडूस होता है वो उसकी वेलोसीटी पर डिपेंडेंट होता है और उसकी जो वेलोसीटी है वो observer dependent होता है तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ एक और पॉइंट कि magnetic field produced by charge is observer dependent है ना जबकि जो conductor है current कारीं conductor है वो कितना magnetic field प्रोडूस करेगा वो observer dependent नहीं होता है magnetic field produced by a current carrying conductor current carrying conductor is independent of observer ठीक है तो इसको एक छोटा सा इसमें current जो है मान लिया कि ऊपर जा रहा है अगर current ऊपर जा रहा है तो जो electrons होंगे वो नीचे की तरफ जा रहे होंगे किसी वेलोसीटी वी से तो मान लिया कि अपने पास दो observer है एक observer है O1 और एक दूसरा observer है O2 O2 जो है वी वेलोसीटी से जा रहा है तो अगर हम दो देखेंगे इस O1 के respect में O1 जो है रेश पर है O1 के respect में देखेंगे तो electron नीचे की तरफ जा रहे है तो उसके respect में जो current flow करेगा I की value होनी चाहिए N E A into drift velocity होता है current में जब हम लोग current chapter पढ़ रहते हैं तो उसमें हमने यह formula derive किया था मैं यहां से VD हदा देता हूं क्योंकि यहां पर यह ट्रॉन की velocity मैंने V ले रखा है अब देख सकते हैं कि यह जो observer है जो की race पर है यह conductor भी race पर है होते हैं उतने negative charges भी होते हैं तो इसमें कुछ positive charges भी होंगे यह तो electron है negative charge है उतना ही positive charge भी होगा जो की conductor के respect में race पर हते हैं conductor के अंदर यह fixed है यह move नहीं करते हैं तो conductor के respect में यह race पर हैं यह conductor respect में चल रहा है यह अब जरुदर चल रहा है इस और वर क्या लाएगा इस observer को लाएगा कि यह तो race पर है कि सांथ में चल रहा है और यह जो race पर है इस observer को यह उपर की तरह V velocity से जाता हो दीखेगा है ना मतलब इस observer के लिए जो है वह moving charge चेंज हो गया मतलब इसके लिए उलक्ट्रोन नहीं चल रहा होगा अब उल्टा डिरेश्ण है taking digan चार्ज का नमबर और नेगेटिव चार्जान नमबर बराबर होता है तो यहां भी मैं current निकालूंगा तो आएगा यही A, E, A into V ठीक है, इसके respect में यह V velocity जाए, velocity उतनी है और जितनी electron की density लेंगे, उतनी positive charge की density लेंगे हम लोग, तो current की जो value आएगी, यह तब भी इतनी ही आएगी, direction भी उतनी आएगा, अभी देखेंगे कि O1 के respect में positive charge नहीं चल रहा था, सीव electron चल रहे थी, electron इधर चल रहे थे, तो current उधर जा रहा था, कितना, है न, इसके respect में क्या होगा, O2 के respect में यह नहीं चल रहे है, यह positive charge जा रहा है, तो positive charge जिदर जाएगा, उधर ही तो current लेंगे, तो इसके लिए भी current उधर ही जा रहा है, तो दोनों observer के लिए current का जो magnitude है, वो बिल्कुल सेम है, और जब किसी conductor के कारण से हम लोग magnetic field find करते हैं, तो उसमें जो variables आते हैं, variables में I आता है, V नहीं आता, ठीक है, तो I आने का मतलब यह हुआ, कि जो magnetic field है वो current dependent है, और current जो है, वो observer dependent नहीं रहा है, दोनों बराबर आ रहा है, इसका मतलब यह हुआ, कि किसी conductor के कारण से जो magnetic field produce होता है, वो observer dependent नहीं होता है, थिक? तो अब जो है, हम लोग यह भी कर सकते हैं, कि जैसे कोई magnet होता है, magnet का जो magnetic field होता है, magnetic field produced by a magnet is not, और का सक्ना है, is independent of observer, independent of observer, तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखना है, अब जो है, आगे हम लोग सीखने वाले हैं कि जो current carrying conductor है, वो कितना magnetic field produce करता है, और किस direction में produce करता है, तो magnetic field का direction समझने के लिए, हमें cross product का, दो विटर का cross product होता है, उसका direction निकालने आना चाहिए, क्योंकि ये जो chapter है magnetic field, इसमें, और आगे जो chapter आने वाला electromagnetic induction, ये दोनों chapter मिल आगे कम से कम 5-6 formula ऐसे आएंगे, जिन में cross product आता है, और उसमें cross product का direction निकालने के जुरूत पड़ेगी, अगर ये direction निकालने नहीं आता, तो हम ये chapter समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं सबसे पहले सिखाऊंगा कि cross product का direction कैसे निकालेंगे, cross product का direction निकालने के लिए कई स सारे तरीके हैं, आप books में पढ़ेंगे, तो हर formula के लिए, जो cross product के formula यहां पर आएंगे, हर formula के लिए एक अलग-अलग rule दिया हुआ है, लेकिन चुकि सारे formula cross product वाले ही हैं, तो अगर हमें एक formula कोई बढ़ियां से पता हो, तो उसको apply करके हमेशा direction निकाल सकते हैं, इसलिए मैं एक ही formula, एक ही rule सिखाऊंगा, जिसको apply करके हम लोग cross product का direction पता कर सकते हैं, तो कई सारे rules होते हैं, जिसमें से हम लोग सीखेंगे, right hand screw rule, right hand screw rule, यह rule जो है, मेरे ख्याल से सबसे आसान है, इसमें कोई हाथ, कोई दर दर भुमाना नहीं है, एक right hand thumb rule भी होता है, कई लोग उसको भी सीखते हैं, लेकिन उसमें क्या होता है, हाथ कभी इधर से उधर से घुमाना होता है, कापे टेने मेरे हाथ करना पड़ता है, थोड़ी मुश्किल आ सकती है, इसलिए मैं सबसे आसान वाला rule जो है, वो समझा रहा हूँ, right hand screw, अब जो वर्ड आया है, right hand screw, तो right hand screw का मतलब पहले समझते हैं, right hand screw का मतलब है, हम लोग right hand से screw को यूज करेंगे तब उसको feel कर सकते हैं, जैसे माल है तहीं कि यह दिवार है, इस दिवार में कोई screw हमने डाला, और उसको जब clockwise घुमाते हैं, ऐसे घुमाने हैं, तो क्या होता है, ऐसे घुमाने से, clockwise घुमाने से screw tight होता है, screw tight होने का मतलब क्या दिवार के अंदर जाता है, ठीक, और जब anti-clockwise घुमाते हैं इसको, तो anti-clockwise direction में घुमाने से screw खूलता है, screw खूलने का मतलब दिवार से बाहर आएगा, ठीक, तो हमें तो पता होता है कि cross product का जो direction है, वो inward-outward, तो inward-outward समझने के लिए, हमें सिर्फ ये पता करना होगा कि screw जो है, वो अंदर जा रहा है, या बाहर जा रहा है, अगर screw का movement अंदर की तरफ है, यानि कि tight हो रहा है, तो inward direction, और अगर screw खूल रहा है, यानि कि दिवार से बाहर आ रहा है, तो outward direction, ठीक है, तो ये ध्या रहा है, कि right in screw का मतलब हमेशा right hand से use करके feel करना उसको, कि clockwise घुमाएंगे ऐसे, तो अंदर जाएगा, और anti-clockwise घुमाएंगे तो बाहर आएगा, अगर माल ये दिवार नहीं, कोई कहता है कि दिवार तो मेरा सामने इधर है, है ना, मतलब जो दिवार है, वो इधर है, तो मैं screw को ऐसे डालूँगा, ऐसे डालूँगा, तो इस तरह से घुमाऊंगा, मतलब मैं देख रहा हूँ, तो मेरे जिए clockwise दिख रहा है, तो clockwise घुमाऊंगा, तो screw इस दिवार के अंदर जाएगा, तो invert हो गया, और ऐसे घुमाऊंगा, तो screw खूलेगा, यानि कि बाहर आएगा, यानि मेरी तरफ आएगा, तो कोई भी दिवार हो, वहाँ पर screw रखेंगे, और screw का motion देखेंगे, screw का motion ही बताएगा, कि right hand is, जो cross product है, उसका direction किदर होगा, तो हम लोग सीखते हैं कि right hand screw rule है क्या, जैसे अपने पास दो vector दिये गए, एक vector दे दिया गया यहाँ पर B, और एक vector जो है, वो दे दिया गया है, A, ठीक, तो right hand screw rule से, या किसी भी rule से, close product का direction निकालना हो, तो सबसे पहला काम हमें करना चाहिए, कि दोनों vector का tail एक जागा मिलाना चाहिए, तो पहले वो काम करेंगे, इसमें हमें पता है कि जब किसी vector को खुद के parallel shift करते हैं, तो उसका direction change नह नहीं होता, या vector change नहीं होता, तो उसको shift करेंगे, shift one of the vectors such that their tails, their tails coincide, इस तरह से shift करना है, कि इनका tail जो है, वो coincide कर जाए, अब चाहिए, तो A को यहाँ ला सकते है, parallel shift करके, length change नहीं करना है, उसका direction भी चाहिए, rotate नहीं करना है, उसको खुद के parallel ला देना है, अब दोनों का tail मिल गया, तो यह दोनों के बीच का angle हो गया, यह को यह भी कर सकता है, ता कि B को shift करके वहाँ ला जाता, जैसे यह है, इ यह B को वहाँ ले जानका कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला, angle अब भी भी theta है, वैसे ही दोनों के tail से मिल रहे है, अब जो है, जैसे यह वाला जो figure है, मैं इसको आगे बनाता हो यहाँ पर, जैसे यह तो हो गया, vector A, और यह हो गया, vector B, दोनों के बीच का angle है, theta, तो इसमें ह हो सकता है कि A cross B का direction निकालना होगा, या B cross A का direction निकालना होगा, तो जब भी हमें इनका direction निकालना होगा, ध्यान रखना है कि जो left में लिखा है, इसको हम लोग मानते हैं कि यह first vector है, और जो right में लिखा है, यह second vector है, ठीक है, left वाला हमेशा first और right वाला हमेशा second माना जाए यह भी पता है हमें कि cross product का जो direction होता है यह जो दो वेक्टर हैं इन वेक्टर के plane के perpendicular होता है तो हमारा जो screw है वो भी इनके plane के perpendicular ही लखना होगा तो क्या करेंगे put a right hand screw a right hand screw at point of intersection of tails such that such that screw is perpendicular to plane of two vectors मतलब जो दो वेक्टर हैं उनके plane के perpendicular screw को रखना है कहां पर उनका tail का intersection point वर जैसे देखेंगे कि यह और भी यहां मिल रहा है और यह board के plane में है तो मैं एक screw रखूँगा ऐसे board के perpendicular और tail के intersection point पर ऐसे screw को रखना है तो उसके बाद क्या करेंगे screw तो हमने रख दिया यहां पर इस तरह से screw रख दिया कोई चाहे तो पीछे से भी रख सकता है कोई फर्क नहीं पड़ेगा जैसे यह दो वेक्टर हो गए तो screw को मैं यहां से रख सकता हूं या मैं पीछे से भी रख सकता हूं अपना result जो है वो same आएगा तो यह confuse नहीं होना है कि मैं किदर से रखूंगा उसके बाद हम लोग क्या करेंगे screw रखने के बाद screw को घुमारना है तर्म दे श्क्रू फ्रूम फर्स्ट वेक्टर तू सेकेंड वेक्टर वाया स्मॉलर एंगल अब जैसे यह A और B वेक्टर है तो देखेंगे कि एक बड़ा सा एंगल बन रहा है यह फाई एक छोटा सा एंगल बन रहा है थीटा तो हम लोग क्या करते हैं यह जो थीटा है इसी को एंगल वेक्टर माना जाता है तो कहा गया कि screw को यहां तो पहले रखेंगे intersection point पर plane के perpendicular और फिर screw को घुमाना है तो घुमाने के लिए कि लिए कि first vector से second vector की तरब तरब करना है first vector turn the screw from first vector to second vector तो अगर मैंने यहां screw रखा है तो screw को मैं A से B की तरब घुमाऊंगा और A से B की तरब घुमाने के दो रास्ते होगा है एक तो A से ऐसे anti-clockwise घुमा सकता हूँ और एक तो यह तरब clockwise direction से ले जा सकता हूँ तो इसमें कहा गया वाया smaller angle smaller angle मतलब कि theta से होते हुए जाना है phi से होते हुए नहीं जाना तो मैं A से B की तरब घुमाऊंगा ऐसे छोटे वाले angle से होते हुए तो anti-clockwise घुमाने से मैं बड़े वाले angle से होकर जाना पड़ेगा इसलिए क्या करेंगे इसको यहाँ पर anti-clockwise दरिश्म घुमाना पड़ेगा अब हम लोग क्या करेंगे जैसे A से B घुमाया तो आप ऐसे जैसे मैंने समझाया था आप यहाँ पर screw को feel कर सकते हैं ऐसे A से B घुमाना है ऐसे anti-clockwise direction में screw को घुमाएंगे तो screw खुलेगा screw खुलने का मतलब क्या हुआ board से बाहर आएगा यानि कि इसके plane से perpendicular बाहर की तरफ आएगा तो outward direction हो गया इसका तो जो figure में दिखाया गया है इस figure में outward direction हो गया तो अगर हम लोग ऐसे screw को turn करते हैं तो turn करने से screw किदर जाएगा अंदर जाएगा या बाहर जाएगा वही cross product का direction होगा तो कहते हैं the movement of the movement of right hand screw will give the direction of cross product अब जैसे यहां पर a cross b का direction हमने निकाला यहां पर तो यह तो बाहर आ गया अगर मैं b cross a का direction निकालू तो क्या आएगा जैसे यह अपना b vector है और यह अपना a vector है यह theta angle है तो जैसा कि मैंने आप vector बनाया है आपको right hand screw लगाने के लिए दो vector लेना जरूरी नहीं है आप दो उंगलियों को use कर सकते हैं जैसे देखेंगे एक जो है thumb है thumb को मैंने vector यह की तरफ कर दिया और यह जो finger है इसको मैंने b की तरफ कर दिया तो अपने पास दो विक्टर आ गए अब इनका जो plane है यह plane बन गया तो इस plane के perpendicular होना चाहिए cross product का direction तो हम लोग screw को रखेंगे इनके plane के perpendicular यानि कि यहां पर रखना है यह तो यहां पर ऐसे रखेंगे यह पीछे से रखेंगे तो हमारे लिए की तरफ यहां पर a नीचे है है तो a से b कर ऐसे घुमाना पड़ेगा मुझे a से b की तरफ घुमाना है तो screw को anti-closure screw खूलेगा लेकिन अगर कोई b cross a पूछ रहा हो तो क्या होगा अगर b cross a का direction निकालना हो तो b से a की तरफ screw को घुमाएंगे और भी छोटे वाले एंगिल से जैसा कि यहां का आगे smaller एंगिल से होते हुए तो b से a लाएंगे यानि यहां से ऐसे लाएंगे तो क्लोक वाज घुमाना पड़ेगा तो अगर मैं screw को क्लोक वाज घुमाऊं ऐसे तो screw tight होगा, tight होने का मतलब screw दिवार में जाएगा अंदर जाएगा तो inward direction होगा बी क्रोस एका, तो a क्रोस b का direction outward, b क्रोस a का direction inward इसका मतलब यह हुगा कि b क्रोस a is equal to negative of a क्रोस b दोनों का magnitude equal होता है, direction सिर्फ opposite होता है जैसा कि अलों जानते हैं, magnitude होता है a, b, sin, theta दोनों के लिए लेकिन direction opposite है, a क्रोस b बाहर आया और b क्रोस a inward direction में आया